क्या अखिलेश को बड़ा झटका देगी Congress? mayawati को बधाई के जरिए बसपा से नजदीकी बढ़ाएंगे कांग्रेसी। ये हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि चर्चा तेज है कि Congress के कुछ नेता mayawati के जन्मदिन पर उनसे मिलने जा रहे हैं और उन्हें गठबंधन का हिस्सा होने के लिए मनाएंगे भी। पिछले कई दिनों से mayawati को लेकर राजनीतिक गलियारों में खूब चर्चा हो रही है। कोई कहता है कि बहुत जल्द mayawati गठबंधन का हिस्सा होंगी और सपा का खेल बिगाड़ेंगी, तो कोई कहता है mayawati अकेले रहकर गेम चेंजर की भूमिका में दिखाई पड़ेंगी चुनाव के बाद। अब असल बात क्या है ये तो mayawati जाने, लेकिन खबर कुछ ऐसी है कि Congress लगातार ये चाहती है कि mayawati गठबंधन का हिस्सा हो। 19 दिसंबर को हुई बैठक में भी कुछ ऐसी ही चर्चा हुई थी, लेकिन बताया ये गया कि समाजवादी पार्टी के रामगोपाल यादव ने इस बात पर तुरंत आपत्ति दर्ज की कि अगर mayawati गठबंधन का हिस्सा होंगी तो वो यानी सपा गठबंधन से बाहर होंगे। लेकिन कहते हैं ना कि राजनीति में कुछ भी स्थिर नहीं है, ना कोई स्थायी दोस्त है ना स्थायी दुश्मन। हाल ही में अखिलेश यादव अपने विधायकों से mayawati की इज्जत करने की बात कहते दिखाई पड़े। इस बीच अब Congress के नेता mayawati को mayawati के जन्मदिन की बधाई देकर हो सकता है अखिलेश यादव को झटका भी दे दें, क्योंकि सीट शेयरिंग के फॉर्मूले को अभी तक अमली जामा नहीं पहनाया गया है, यानी अब तक कोई बात नहीं बन पाई है। यूपी में Congress और सपा के बीच अगर सीट शेयरिंग पर बात नहीं बनी तो mayawati ही वो कड़ी साबित होंगी जो इंडिया गठबंधन को लोकसभा की 80 सीटों वाले राज्य में थोड़ा मजबूत करेंगी। लोकसभा चुनाव नजदीक हैं, सभी दल सियासी चौसर बिछाने में जुटे हुए हैं। उत्तर प्रदेश में इंडिया गठबंधन में शहमात का खेल चल रहा है। सीटों को लेकर सपा Congress में मनमुटाव बना हुआ है। उधर Congress बसपा को गठबंधन में शामिल करने को लेकर भी प्रयासरत है। चर्चा है कि बसपा सुप्रीमो mayawati के जन्मदिन पर कांग्रेसी बधाई संदेश के जरिए हाथी वाली पार्टी से नजदीकी बढ़ाएंगे, जबकि mayawati अभी तक गठबंधन में शामिल होने से इनकार करती रही हैं। इसके साथ ही बसपा लोकसभा चुनाव की तैयारियों का आगाज भी कर देगी। इसी दौरान संभावित प्रत्याशियों के बायोडाटा की स्क्रीनिंग शुरू हो जाएगी, साथ ही उन्हें क्षेत्र भ्रमण का आदेश भी हो जाएगा। बसपा चीफ इस अवसर पर अपने समर्थकों और पार्टी नेताओं को चुनावी संदेश भी देंगी। दरअसल विपक्षी पार्टियां mayawati को भी अपने नए गठबंधन में शामिल कराना चाहती हैं। चर्चा है कि Congress के कुछ प्रमुख नेता 15 जनवरी को mayawati से मिल सकते हैं। वे mayawati के जन्मदिन की बधाई के साथ गठबंधन में शामिल होने को लेकर भी चर्चा कर सकते हैं। इसके बाद Congress समाजवादी पार्टी के साथ बैठक करेगी। इधर चर्चा यह भी है कि समाजवादी पार्टी से सीटों को लेकर हो रहे मनमुटाव पर Congress अपने प्लान बी पर काम कर रही है, लिहाजा वह बहुजन समाज पार्टी के साथ गठबंधन का चुनाव लड़ने की संभावनाएं बरकरार रखना चाहती है। इसे लेकर 12 जनवरी को सपा Congress की बैठक टलने के बाद कयास और तेज हो गए हैं। Congress प्रदेश अध्यक्ष अजय राय ने कहा कि हम लोग 15 जनवरी को अयोध्या जा रहे हैं। बसपा चीफ के जन्मदिन पर मुलाकात या गठबंधन में शामिल होने संबंधी निर्णय शीर्ष नेतृत्व करेगा। mayawati को सियासत का गेम चेंजर यूं ही नहीं कहा जाता है। अभी तक उन्होंने अपने पत्ते गठबंधन के साथ रहने और न रहने दोनों के लिए नहीं खोले हैं। अब देखना यह है कि अपने जन्मदिन पर mayawati क्या ऐलान करती हैं और इसका इंडिया गठबंधन पर क्या असर होता है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।